आज हम बनाएंगे चिकन इस्टिक रेस्टोरेंट इस्टाइल में आए देखते हैं किस तरीके से बनाया जाता है सबसे पहले हम बावल में एक वाटी दही दालेंगे और इसमें दालेंगे एक चमच अद्रक लसुन का पेस्ट और दालेंगे एक चमच हरी मिर्ची पीसी वी एक चमच धनया पाऊडर आधा चमच घरम मसाला पाऊडर आधा चमच काली मिर्दी पाऊडर हम दालेंगे नमक यह सारी चीज को अब हम मिक्स करेंगे यह सारी चीज अच्छे से मिक्स हो चुकी है अभी मैं इसमें दालूंगी दो प्याज उसको मैंने चौकन तुकड़ों में काटी हूं और दो शिम्डा मिर्ची को भी मैंने सेम ऐसे ही काटी हूं चौकन चौकन वह इसमें दाल दूंगी अभी हम इसमें दालेंगे चिकन यह मैंने 500 गिराम लियूं बॉनलेस और उसके मैंने चोटो चोटे पीस ऐसा करकर रखी हूं यह भी हम इसमें दाल देंगे इसमें सारी चीज को हम अच्छे से मिक्स करेंगे चिकन में देखिए अच्छे से मसाला सम मिक्स हो चुका है अभी हम यह स्टिक लेंगे और उसमें पहले लगाएंगे शीमला मिर्च और एक फिर प्याज और फिर चिकन फिर वापिस से हमें शीमला मिर्च लगाना है फिर प्याज और फिर चिकन देखिए इसी तरह मिष्टिक में सारी चीजे को लगाएंगे देखिए इस टिक में सारी चीजे लगा कर हो चुकी है और बचा हुआ मसाला भी मैं इसके उपर डाल दूँगे अभी हम इसको पंदरा मिनेट फ्रीज में मैरिनेट के लिए रख देंगे चीकन मेरिनेट हो चुके है अभी हम इसे फ्राइ करेंगे फ्राइ करने के लिए मैंने गैस पर पैन रख दी हूँ अभी इसमें डालोंगी तेल गरम होने के बाद मैं इसमें इस्तिक रख दूँगे और हमें इसे धीमी आज पर ही पकाना है हमें इसे लालोंगे तके फ्राइ करना है और अब हमें इसे पलट लेंगे देखिए इस तरीके से रंग आना चाहिए कितना प्यारा रंग आया है सारी इस्तिक को हम पलटा लेंगे ये खाने में बहुत तेश्की होता है बनाने में बहुत आसान है आप कोई भी मौके पर इसको बना सकते हैं इसको हम वापीस से पलताएंगे चारे तरफ हमें इसे लाल होने तक है त्राइ करना है चिकन को देखें चिकन इस्टिक चारे तरफ से लाल हो चुकी है चिकन भी अच्छे से पक चुका है अभी हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे इसी तरह हम सारे इश्टिक को फ्राई करेंगे देखें सारे इश्टिक हमारी फ्राई हो चुके अभी हम इसको प्लेट में निकालेंगे माशाला चिकन इस्टिक बनका तयार हो चुके हैं वीडियो पसंद आए तो शेर कीजिए लाइट कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताना चिकन इस्टिक कैसे बने अल्ला हाफीज कर शेर में यू कीजिए थेर लाइब रभी आएब máxim लाइब ताया कीजिए